हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सबों ने आज का जो अपना मेंस का पेपर दिया है उसमें आपको पता है कि एसे और लैंग्वेज सेक्शन से क्वेश्चन पूछे गए थे। हम आशा करते हैं कि आप सभी का आज का जो पेपर था ये काफ़ी अच्छा गया होगा और जाए भी क्यों नहीं, इसके लिए आपने अपने जीवन के एक एक मिनट एक एक सेकंड का यूज़ करते हुए आपने इसके लिए जो अथक प्रयास किया है ये उसी का परिणाम रहा होगा। ठीक है, चलिए तो अपने लैंग्वेज सेक्शन से इंग्लिश लैंग्वेज का जो क्वेश्चन पूछा गया था, इंग्लिश लैंग्वेज के सभी प्रश्नों को हम लोग बारी-बारी से एक एक करके डिस्कस करेंगे, किस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा और होगा तो क्यों होगा। तो पूरे डिटेल में इसको लॉजिक के साथ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने का प्रयास करते हैं। तो आइए अपने इस वीडियो सेशन को बिना किसी डिले के हम लोग फटाफट शुरू करते हैं और चलते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। तो आज का हमारा ये जो पहला प्रश्न था, ये पहला प्रश्न क्या था भाई? यहाँ पे आपको दो क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, दोनों फिलर्स के क्वेश्चन है और दोनों में आपको डिग्री का यूज करना है, अप्रोप्रिएट डिग्री का यूज करना है। अब देखिए, यदि आप इस क्वेश्चन को नहीं भी पढ़ेंगे, यदि आप इस क्वेश्चन को नहीं भी पढ़ेंगे तो भी आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं भाई? यहाँ पे हमें इस गुड का डिग्री यूज करना है, ठीक है, और यहाँ पे आर्टिकल द का यूज किया गया। तो हम लोग जानते हैं कि आर्टिकल द का यूज केवल और केवल सुपरलेटिव डिग्री के साथ होता है। तो हम लोग यहाँ पे गुड का सुपरलेटिव क्या यूज करेंगे, तो गुड का सुपरलेटिव हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे बेस्ट। क्लियर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे देखिए ये then लिखा हुआ है। अब then का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, कॉम्परेटिव डिग्री में यूज करते हैं। तो कूल का कॉम्परेटिव क्या होगा, कूलर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगले क्वेश्चन में क्या करना है हमें, तो देखिए ध्यान से, इनटू पैसिव, मतलब ये जो गिवन क्वेश्चन है ये एक्टिव में गिवन है और इसको कहाँ कन्वर्ट करना है, इसको पैसिव में हमें बदलना है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले इसके लिए हमने आपको पहले से बता रखा है, ऐसे सभी बच्चे जो हमसे क्लास किए होंगे उन सबको पता है इसके लिए हम लोगों को क्या करना होता है। तो सबसे पहले आपको मेन वर्ब आइडेंटिफाई करना होता है। सेंटेंस में देखिए मेन वर्ब क्या है, ये लिट, ठीक है, ये हमारा मेन वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट। ठीक है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक्टिव पैसिव में दोनों एक दूसरे से इंटरचेंज कर जा, कर जाता है, बदल जाता है, दोनों का स्थान इस तरीके से बदलता है। दोनों अगर ऐसे हैं तो इन दोनों का प्लेस ऐसे हो जाता है। ठीक है, ये आपको पता है। अब आ जाइए इसका हम लोग पैसिव बनाते हैं, तो इसका पैसिव क्या बनेगा, इसका पैसिव बनेगा the fire, the fire has, has been lit, the fire has been lit by, by someone, आप चाहें तो इस समवन को लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, किंतु अपने CGPSC बोर्ड में इसको प्रेफर किया जाता है लिखना, तो आप इसको लिख दे, ज़्यादा बेहतर होगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें हमारा मेन वर्ब क्या है, तो इसमें हमारा मेन वर्ब है मेड। ठीक है, ऑब्जेक्ट क्या है भाई, ये है। सब्जेक्ट क्या है, ये है। बाकी ये सारे क्या हो गए, कॉम्प्लीमेंट हो गए, तो इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका पैसिव क्या बनेगा भाई, इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस है ये देखिए, ये क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है। इसके लिए हमने आपको पहले से बता रखा है अपने वॉइस के क्लास में आप टेंस को और वॉइस को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हमने आपको पहले से बता रखा है, क्या बता रखा है भाई, तो ये जो इज एम आर होता है, इज एम आर हो, वॉज वर हो, वॉज या वर हो, या फिर इसके बाद हमने आपको बताया था बी हो, बिंग हो या बिन हो, बी बिंग या बिन हो, इनमें से किसी के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होता है तो वो रहेगा पैसिव में, अदरवाइज वो रहेगा एक्टिव में। तो ये देखिए जो हमारा पहला क्वेश्चन था इसमें भी ये फॉर्मेट हमको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए ये है एक्टिव में और ये भी है एक्टिव में। इंस्ट्रक्शन भी आपका गिवन है, तो सिंपली हम लोग क्या करें, बिना कुछ किए हुए इसको एक्टिव से पैसिव में कन्वर्ट करेंगे। तो इस सेकंड वाले क्वेश्चन में हम लोगों ने सब्जेक्ट को, मेन वर्ब को, ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई कर लिया है। अब चलिए इसका पैसिव हम लोग लिखना शुरू करते हैं। तो इसका पैसिव क्या बनेगा, इसका पैसिव बनेगा ही, he was made, he was made the captain, he was made the captain by, by them. आप इस बाय देम का भी यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, बट अपने CGPSC बोर्ड में इसको प्रेफर किया जाता है, आपके एग्जाम में इसको प्रेफर किया जाता है, इसलिए आप इसको लिखना प्रेफर करें। आप इसको लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में देखिए इसमें क्या करना है, इसको एक्टिव में चेंज करना है। ये दिया हुआ है पैसिव में, कहाँ चेंज करना है, एक्टिव में। ये देखिए वॉज, वॉज के साथ ये केप्ट आ गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो अभी अभी हमने आपको यहाँ पे लिख के दिखाया था is am are was were या is am are was were या बी बिंग या बिन, इन सभी में से किसी के साथ यदि कहीं भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे देन वो है पैसिव में, अदरवाइज वो है एक्टिव में। ठीक है, तो यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ भी वही दिख रहा है, मतलब ये दोनों सेंटेंस है पैसिव में। ठीक है, यदि इंस्ट्रक्शन गिवन ना हो तो आप इस तरीके से भी इसको पकड़ सकते हैं। अब आइए फिर से इसके लिए हम लोगों को क्या करना होता है, तो सबसे पहले मेन वर्ब को आइडेंटिफाई करें। तो ये रहा हमारा मेन वर्ब। ठीक है, अब इसका सब्जेक्ट ये रहा पैसिव का सब्जेक्ट। अब इसका ऑब्जेक्ट जरा हम लोग देखें तो ये क्या है भाई, बाय द नॉइज. तो द नॉइज ऑफ ट्रैफिक ये क्या है, ये हमारा पैसिव का ऑब्जेक्ट है। एक्टिव का ये क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। एक्टिव का सब्जेक्ट बन जाएगा द नॉइज ऑफ। तो चलिए इसका एक्टिव हम लोग लिखना शुरू करें। इसका आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा the noise of, the noise of the traffic, the noise of the traffic, The noise of the traffic kept, kept me awake, kept me awake, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन है he was seen plucking the flowers by someone. मतलब इसका सब्जेक्ट क्या है, इसका सब्जेक्ट है ही, इसका ऑब्जेक्ट है समवन, ठीक है। तो जब इसका एक्टिव हम लोग लिखेंगे, पैसिव का जब हम लोग इसका एक्टिव लिखेंगे तो एक्टिव का सब्जेक्ट क्या बन जाएगा, समवन बन जाएगा, और ही का हिम हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर करना हम लोग शुरू करते हैं। इसका आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा someone, someone saw, someone saw plucking, plucking the, plucking the flowers, plucking the flowers. अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे him, someone saw him plucking the flowers, someone saw him plucking the flowers, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन में देखिए क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है, इंस्ट्रक्शन गिवन है, यहाँ पे हमें रिलेटिव प्रोनाउन का यूज करना है, ठीक है। तो आप जानते हैं रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में ज़्यादातर हम लोग डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करते हैं, who, which, that, whom, whose, ठीक है। अब देखिए ऊपर वाले का आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, तो बनेगा who. This is the girl who came, जो यहाँ आई थी, ठीक है। और सेकंड वाले क्वेश्चन में ये रिलेटिव प्रोनाउन का क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे हम लोगों को क्या यूज करना होगा, यहाँ पे हम लोगों को यूज करना होगा हाउ का। किसका यूज करना होगा, हाउ का, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो ये है फिक्स प्रेपोजिशन का क्वेश्चन। इसमें प्रेपोजिशन हमें यूज करना है। पहला क्वेश्चन है फिक्स प्रेपोजिशन का क्वेश्चन, एब्सटेन के साथ बिना क्वेश्चन पढ़े। इस क्वेश्चन का मीनिंग क्या है, इससे भी यहाँ पे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता यदि क्वेश्चन फिक्स प्रेपोजिशन का हो तो। जैसे एब्सटेन के साथ हम सब लोग बचपन से जानते हैं, हमने आपको क्लास में भी पढ़ाया है, एब्सटेन के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो एब्सटेन के साथ हम लोग यूज करते हैं फ्रॉम का। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे आंसर बनेगा फ्रॉम, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, it is dangerous to enter. अब देखिए एंटर के साथ यहाँ पे आप में से बहुत सारे बच्चों ने भरा होगा इनटू, एंटर के साथ क्या भरे होंगे इनटू, बट एंटर के साथ इनटू का प्रयोग नहीं होता, ये गलत है, यहाँ पे किसी प्रेपोजिशन का यूज नहीं होगा, ठीक है। इसको ध्यान से समझने का प्रयास करना है, यहाँ पे एंटर के साथ इनटू का प्रयोग नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे किसी भी प्रेपोजिशन का यूज नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे नो प्रेपोजिशन, ठीक है। द मैन रॉब्ड मी, अब ये देखिए ये फ्रेजल वर्ब है, ये फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब क्या है भाई, तो रॉब, के साथ हम लोग यूज करते हैं ऑफ, ठीक है। अब इसका पूरा फ्रेजल वर्ब क्या है इसको समझिए। रॉब समबडी, समबडी के लिए हम एस भी लिख रहे हैं, समबडी समथिंग ऑफ समथिंग, मतलब किसी व्यक्ति या वस्तु को किसी चीज़ से वंचित कर देना, रोक देना। और यहाँ पे देखिए पॉसेशन का मतलब संबंध नहीं, यहाँ पे पॉसेशन का मतलब है संपत्ति, ठीक है। तो यहाँ पे रॉब के साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे ऑफ। इसका मतलब क्या होता है, रॉब ऑफ का मतलब क्या होता है, टू स्टॉप, ठीक है, या टू प्रिवेंट समवन। बात समझ में आ रही है, किसी को किसी चीज़ से वंचित कर देना, रोक देना, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा यहाँ पे, ऑफ आएगा, ठीक। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए हमें क्या यूज़ करना है, तो सुटेबल कंजक्शन का यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको सेंटेंस पढ़ने की ज़रूरत होती है। ही इज़ ऑनेस्ट, वह ईमानदार है, नो बडी ट्रस्ट हिम, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये एक सेंटेंस है, ये एक दूसरा सेंटेंस है। चूंकि वो ईमानदार है इसलिए लोग उस पर भरोसा नहीं करते। यहाँ पे आंसर हमारा क्या बनेगा, तो इस क्वेश्चन में आप एज भी लिख सकते हैं, सिंस भी लिख सकते हैं, बोथ आर करेक्ट, दोनों का मीनिंग सेम है। चूंकि वह ईमानदार है इसलिए कोई उस पर भरोसा नहीं करता। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए नाइदर के साथ आप बचपन से जानते हैं हम लोग क्या यूज करते आ रहे हैं, तो नॉर का यूज करते आ रहे हैं, नाइदर नॉर आइदर और। क्लियर। आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। I need to work hard, मुझे ज़्यादा कठिन परिश्रम करने की ज़रूरत है ताकि, तो देखिए किसी काम का रिजल्ट आपको दिखाना हो तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं सो दैट। क्या यूज़ करते हैं, किसी काम का रिजल्ट दिखाने के लिए हम लोग कंजक्शन के रूप में यूज़ करते हैं सो दैट। क्या यूज़ करते हैं, सो के साथ दैट। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा सो दैट। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो अगला क्वेश्चन है सिनोनिम्स का। किसका है, सिनोनिम्स का। ये देखिए स्ट्रेंज। अब ये स्ट्रेंज का मतलब विचित्र आप मत समझ लीजिएगा, यूनिक, पिकुलियर ऐसा वाला मत समझ लीजिएगा। इस स्ट्रेंज का मतलब होता है कि हस्बैंड और वाइफ, हस्बैंड और वाइफ, ये ऐसा कोई भी दो व्यक्ति जिसमें पहले काफ़ी अच्छा रिलेशन रहा हो, अब दोनों अलग-अलग रहते हैं। विशेष रूप से इसका प्रयोग किया जाता है हस्बैंड वाइफ के लिए, ठीक है। तो कोई भी दो हस्बैंड वाइफ हो, उनके बीच में डाइवोर्स हो जाए, दोनों फिर अलग-अलग रहना शुरू करते हैं, तो उनके लिए हम लोग यूज करते हैं स्ट्रेंज का, ठीक है। क्या करना है यहाँ पे, सिनोनिम्स लिखना है। तो इसका सिनोनिम्स क्या होगा, एलियनेटेड, सेपरेटेड, ठीक है, डाइवोर्स्ड। नेक्स्ट इंजीनियस क्या होता है भाई, ingenious intelligent, ingenious intelligent, clever, skilled.
इंटेलिजेंट, क्लेवर, स्किल, ठीक है। डाइवल्ज, डाइवल्ज क्या होता है? रहस्य बतला देना, रहस्य बतला देना, मतलब इसका सिनोनिम्स क्या बनेगा? तो इसका सिनोनिम्स बनेगा डिस्क्लोज। क्या बनेगा? डिस्क्लोज, रिवील, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या करना है? अगले क्वेश्चन में हमें एंटोनिम्स करना है, अर्थात इसका अपोजिट मीनिंग हमें बताना है। अब ये देखिए इनएविटेबल क्या होता है भाई? अवश्यम भावी, जिसको इनकार नहीं किया जा सकता, जिससे बचा नहीं जा सकता, ठीक है। तो अब इसका अपोजिट मीनिंग हम लोगों को बताना है। अपोजिट मीनिंग क्या बनेगा भाई? तो अवॉइडेबल, अवॉइडेबल। अब ये देखिए वॉलंटरी क्या होता है भाई? वॉलंटरी होता है स्वैच्छिक, अवैतनिक, अपने मन से, सेल्फ विल से किया जाने वाला काम, जिसमें आपको पैसा नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसका यदि अपोजिट हम लोग लिखने का प्रयास करें तो इसका पेड भी बनेगा। इसका दूसरा क्या बनेगा भाई? तो कंपलसरी भी बनेगा, ठीक है, मैंडेटरी भी बनेगा। एक्सोनरेट क्या होता है भाई? एक्सोरेट क्या होता है? एक्सोरेट होता है कि कोर्ट के द्वारा या किसी भी आधिकारिक रूप से किसी भी व्यक्ति को आधिकारिक रूप से किसी दोष या आरोप से मुक्त कर देना, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या बनेगा? इसका अपोजिट बनेगा चार्ज, कन्विक्ट, आरोप लगाना, ठीक है। नेक्स्ट यहां से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को क्या करना है, ये ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन है, one word substitution. One word substitution में आइए हम लोग पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। A person who comes to one country from another to settle, एक ऐसा व्यक्ति जो अपना देश छोड़ के दूसरे देश में जाता है वहीं निवास करने के लिए, वहीं रहने के लिए। तो यहाँ पे देखिए आप में से कई बच्चों को दो जगहों पे डाउट होता है। अब ये इमिग्रेंट होता है और ये इमिग्रेंट भी होता है। इन दोनों का मीनिंग करीब करीब सेम होता है। दोनों में क्या डिफरेंस है ये समझिए। जैसे यदि कोई इंडिया छोड़ के चला गया अमेरिका में रहने के लिए, जैसे अभी रसिया यूक्रेन में वॉर हो रहा है, तो यूक्रेन छोड़ के मान लीजिए कुछ लोग चले गए पोलैंड, ठीक है, तो पोलैंड में चल गए, मैं वहीं अब रहूँगा, अब मैं लौट कर यूक्रेन नहीं आऊँगा। तो पोलैंड के रेफरेंस में यदि हम बात करेंगे तो हमारा आंसर बनेगा नीचे वाला। कहाँ से गए भाई, किस देश को छोड़ के गए, इसके रेफरेंस में बात करेंगे तो हमारा आंसर ये बनेगा, ठीक है। बात समझ में आई। अब इस क्वेश्चन में जरा देखिए, टू वन कंट्री मतलब जहां पे गए उसके रेफरेंस में बताना है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, ये इमिग्रेंट बनेगा। क्लियर, ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Culpable, sorry, capable of catching fire easily, मतलब ऐसा कोई भी चीज जिसमें आसानी से आग लग जाए उसको क्या कहते हैं, कंबस्टिबल। क्या कहते हैं, combustible, C O M कंबस्टिबल, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन को पढ़ते हैं, one who is sympathetic to Mankind, उसको कहते हैं मानवीय, ठीक है, मानवता की सेवा करने वाला, यानी कि इसको कहते हैं हम लोग ह्यूमैनिटेरियन, ह्यूमैनिटेरियन, या इसी को हम लोग कहते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट, ह्यूमैनिटेरियन या फिलेंथ्रोपिस्ट। प्रेफरेबल आंसर है आपका ह्यूमैनिटेरियन, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, यहाँ पे देखिए लायंस शेयर, मतलब बहुत बड़ा हिस्सा, बिगेस्ट, बिगेस्ट पोर्शन और शेयर या पार्ट, ठीक है। लायन शेयर सबसे बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा हिस्सा। नेक्स्ट दूसरा इडियम एंड फ्रेजेस क्या है भाई, लिप्स एंड बाउंड, मतलब very sharply, very sharply, speedly, ठीक है। नेक्स्ट यहां से आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन इडियम एंड फ्रेजेस का क्या है, बेड ऑफ रोजेस। अब ये बेड ऑफ रोजेस क्या होता है भाई, कंफर्टेबल। बेड ऑफ रोजेस क्या होता है, कंफर्टेबल, ठीक है। नेक्स्ट यहां से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है rewrite the following sentences after making necessary correction. मतलब यहाँ पे आपको जो तीन सेंटेंस दिए गए हैं आपको इसको ग्रामेटिकली करेक्ट करके फिर से लिखना है। अब आइए इसमें हम लोग एरर ढूंढना शुरू करें। यहाँ देखिए द पुअर विलेजर्स, ये प्लूरल है, ये सब्जेक्ट इसका प्लूरल है, इसलिए ये वर्ब प्लूरल है, ये पार्ट करेक्ट है। Waited in bitter cold for more than, ये देखिए यहाँ पे टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आ गया, और जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आ जाता है तो उस सेंटेंस को हम लोग लिखते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ लिखते हैं, परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखते हैं। अब चूंकि यहाँ पे हैव गिवन है, यानी कि ये प्रेजेंट में गिवन है, इसलिए इसको हम लोग लिखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। किसमें लिखेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखेंगे। तो आइए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हम लोग इसको लिखते हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, तो करेक्ट आंसर बनेगा the poor, the poor villager, the poor villagers have been, have been waiting, have been waiting in, in bitter cold, in bitter cold for, for more than, for more than 4 hours now.
ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, इफ इट विल रेन। अब देखिए इसके लिए हमने आपको फ्यूचर इंडेफिनिट में पहले से पढ़ा रखा है कि यदि किसी भी सेंटेंस में आपको किसी भी सेंटेंस में यदि दो छोटे-छोटे सेंटेंस या क्लॉजेस आपको दिखाई दें और उसमें से किसी भी सेंटेंस में या किसी भी सेंटेंस की शुरुआत यदि किसी टाइम या कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से हुई हो तो उस टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो सेंटेंस या क्लॉज लिखा गया होता है या लिखा जाता है उसमें हम लोग शैल विल का यूज़ नहीं करते, उसको हम लोग लिखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में, लेकिन वो बात करता है फ्यूचर इंडेफिनिट की। ठीक है, तो अब यहाँ पे इस विल का यूज़ नहीं होगा और चूंकि इसका सब्जेक्ट है इट, इसलिए यहाँ पे रेन में एस लगाएंगे। सेकंड वाला जो पार्ट है अनचेंज रहेगा, उसमें कहीं कोई गलती नहीं है। अर्थात हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा if it rains, if it rains. Remaining part same रहेगा। ठीक है, चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है, he has studied French since 4 years. देखिए यहाँ पे सबसे पहले 4 इयर्स है, 4 इयर्स के साथ यहाँ पे सिंस नहीं आएगा, इसकी जगह क्या लगेगा, फॉर लगेगा। ठीक है, तो इसकी जगह क्या लगेगा, फॉर, हाँ, फॉर लगेगा। अब यहाँ पे ये फॉर लगेगा, इसलिए यहाँ पे और बेहतर है कि इसको हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखें। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा, इसका करेक्ट आंसर हमारा बनेगा, चूंकि यहाँ पे हैज है यानी ये प्रेजेंट से बिलोंग करता है, तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा he has been studying French, he has been studying French for 4 years. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है। ये हमारा जो क्वेश्चन है, ये हमारा क्वेश्चन है रीअरेंजमेंट का। किसका क्वेश्चन है ये, रीअरेंजमेंट का। देखिए रीअरेंजमेंट में क्या होता है कि आपको एक सेंटेंस होता है जिसको कुछ पार्ट में ब्रेक कर दिया जाता है और ब्रेक करने के बाद जो ब्रेक किए हुए पार्ट्स होते हैं उनको आपस में सफल कर दिया जाता है, सफल करके इसी तरीके से आपको दिया गया होता है। तो ये जो हमारा पहला क्वेश्चन है ये ग्लोबल वार्मिंग पे बेस्ड क्वेश्चन है कि ग्लोबल वार्मिंग आज के डेट में हम सबों के लिए अकेला ही हम सबों के जीवन के लिए सबसे बड़ा खतरा बना हुआ है, इसी पर बेस्ड है ये। अब आइए इसको हम लोग बनाना शुरू करते हैं। टुडे, ये हमारा फर्स्ट पार्ट होगा, today the single biggest threat, today the single biggest threat to, to life, to life on earth, on earth is, is global warming. ये होगा हमारा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट इसको क्लियर करते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन में देखिए हमारा रीअरेंजमेंट क्या बनेगा। सबसे पहला पार्ट होगा we enjoy, we enjoy reading books, we enjoy reading books that belong to us, much more, much more than, than if, much more than if, if they are, if they are borrowed, if they are borrowed, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है, तो इसमें शुरुआत होगी आई से, ये होगा हमारा पहला। और देखिए लुक फॉरवर्ड टू के बाद वर्ब की I N G form use की जाती है, ये जीरंड का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो इसको हमें ध्यान में रखना होगा। यहाँ पे देखिए फॉरवर्ड दिख रहा है, यहाँ पे लुक भी दिख रहा है। तो हमारा सेकंड पार्ट क्या बनेगा, I look forward, I look forward to, I look forward to, to के बाद I N G form hearing soon, soon from you, ये होगा हमारा करेक्ट रीअरेंजमेंट। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है हमारा मिस स्पेल्ड का। इस क्वेश्चन में आप देखिए यहाँ पे तीन वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं, तीनों का करेक्ट स्पेलिंग हम लोगों को लिखना होता है। तो वैक्यूम का स्पेलिंग क्या होता है, V A C W M, इसमें यू को रिपीट कर दीजिए, सही हो जाएगा। अकरेंस का क्या होता है भाई, O double C U R E N C E, ये हो गया अकरेंस। ओकेजन क्या होता है, O double C A S I O N, occasion, ठीक है। ओकेजन अवसर, अकरेंस घटना, किसी चीज़ का घटित होना, वैक्यूम निर्वात, आप जानते हैं। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ब्रैकेट वाले पार्ट में आपको कोई ना कोई वर्ब दिया गया है और यहाँ पे अप्रोप्रिएट वर्ब का यूज़ करना है, अर्थात इसमें हम लोगों को क्या करना होता है, तो यहाँ भी हम लोगों को टेंस का यूज़ करना होता है, ठीक है, अप्रोप्रिएट टेंस का। तो आइए यहाँ पे हम लोग अप्रोप्रिएट टेंस को यूज़ करते चले। यहाँ पे देखिए ये किस में दिखाई दे रहा है, पहला वर्ब किस में दिखाई दे रहा है, पास्ट में। तो यदि किसी भी पास्ट एंड डिफरेंट में, ये हमने आपको बताया था, किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब यदि पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब किस में रहेंगे, पास्ट में रहेंगे। किस में रहेंगे, पास्ट में रहेंगे। तो यहाँ पे इस टेक का पास्ट हम लोग क्या यूज करेंगे, टुक, वर्ब का सेकंड फॉर्म टुक, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ये पास्ट का इंडिकेशन दे रहा है, ये पास्ट, तो यहाँ भी हमें क्या यूज करना होगा, पास्ट का यूज करना होगा। तो वेट का पास्ट हम लोग क्या यूज करेंगे, वेटेड, वेट का पास्ट क्या यूज करेंगे, वेटेड, ठीक है। नेक्स्ट आइए यहाँ पे देखिए ये टू लिव, ये टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव क्या और कहाँ पे यूज किया जाता है, इन्फिनेटिव का यूज किया जाता है फ्यूचर में होने वाले एक्शन को दिखाने के लिए, फ्यूचर में होने वाले किसी काम को, घटना को, गतिविधि को दर्शाने के लिए। तो चूंकि ये काम फ्यूचर में होना है तो सोनिया जो है वो रूम ढूंढ रही है, जगह ढूंढ रही है, इसलिए यहाँ पे हम लोगों को प्रेफर करना चाहिए प्रेजेंट न कि पास्ट। ये प्रेजेंट में काम कर रही है किस लिए भाई, रहने के लिए, ठीक है। तो लुक का हम लोग यूज करेंगे तो हम लोग क्या यूज करेंगे, लुकिंग, सोनिया इज लुकिंग, और यहाँ पे लगाएंगे is, Sonia is looking for. देखिए लुक फॉर जो है एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मीनिंग होता है ढूंढना। लुक फॉर का मीनिंग क्या होता है? ढूंढना। तो सोनिया जो है वो जगह ढूंढ रही है किसके लिए? रहने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा पैसेज का। अब पैसेज का आपका जो क्वेश्चन होता है ये हमने आपको पहले से बता रखा है कि पैसेज का हमारा जो क्वेश्चन होता है पीएससी मेंस में हमारे जो क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें पैसेज से ज़्यादातर क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, जिसको बनाने के लिए यदि आपकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक है तो इसको बनाने के लिए आपको डरने की, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। ये बिल्कुल मुस्कुराते मुस्कुराते बनता है। आइए यहाँ पे हम आपको लेटेस्ट क्वेश्चन के साथ आज के आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया है इसके साथ हम अपने स्टेटमेंट को यहाँ पे टैली करवाते हैं। टैली करवाते हुए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व भी करेंगे। Who is the greatest enemy of mankind? Mankind का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? तो देखिए इसका आंसर आपको यहीं पे दिया गया है, the greatest, the greatest enemy of mankind कौन है भाई? As per people have discovered is not science but war. तो हमारा आंसर क्या बनेगा? War is the greatest enemy of mankind. ठीक है, war is the greatest enemy of mankind, correct. Next यहां से आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखें, what do weapons cause? What do weapons cause? अब देखिए इसके लिए वीपन्स को ढूंढिए। यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा है weapons which science gives us not cause war. ठीक है, दे मेक वॉर इंक्रीजिंगली। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? वीपन्स कॉज या कॉज आप नहीं लिखेंगे तो सीधा लिख सकते हैं weapons make war increasingly terrible. ये हो गया आपके इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है भाई, what is our main problem? हम लोगों का मेन प्रॉब्लम क्या है, आइए इसको देखें। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आर मेन प्रॉब्लम, हमारा मेन प्रॉब्लम क्या है, is therefore our main problem is to curb science but to stop war. यहाँ से लेके ये पूरा लाइन आपको अनदर तक, ये पूरा लाइन आपको लिखना है। तो ये है इस क्वेश्चन का आंसर। आप देख पा रहे हैं अभी तक इन तीन क्वेश्चन को जिसको हम लोगों ने डिस्कस किया, ये तीनों के तीनों डायरेक्ट क्वेश्चन थे। ठीक है, और ये किसी मॉडल सेट के नहीं बल्कि आपके आज के पेपर में ही पूछे गए क्वेश्चन है। यहाँ पे आए, यहाँ पे देखिए हिरोशिमा एम्प्लाई। अब सबसे पहले इसमें हिरोशिमा हम लोग ढूंढ लें, तो यहाँ पे देखिए कहीं ना कहीं हिरोशिमा होगा। ये देखिए बॉम्बिंग ऑफ हिरोशिमा मिला, सडनली वोकअप। तो इससे हम लोगों को क्या मिला भाई, what does the bombing of Hiroshima imply? हमारा आंसर बनेगा the bombing of Hiroshima implies, the bombing of Hiroshima implies, ठीक है, इम्प्लाइज ये प्लूरल है, अब इसको बनाएंगे हम लोग सिंगुलर। ठीक है, implies that we have, answer बनेगा that we have very little time. ठीक है, इस क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, how can science help us? Science हम लोगों का कैसे हेल्प कर सकता है भाई? तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साइंस मस्ट हेल्प अस। यहाँ से लेके आप केवल यहाँ तक आंसर लिख देंगे तो भी आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा।
इसका करेक्ट आंसर इतना ही है, ठीक है। आप आगे भी लिख देंगे तो चलेगा, लेकिन करेक्ट आंसर इतना ही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है भाई, give a suitable title to the passage. इस पैसेज का सुटेबल टाइटल क्या है भाई? तो सुटेबल टाइटल क्या है, इसको हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, विज्ञान एक वरदान या अभिशाप, साइंस अ कर्स और ब्लेसिंग, ठीक है, साइंस अ कर्स और ब्लेसिंग। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है प्रेसिस का। प्रेसिस के बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है क्या करना होता है भाई प्रेसिस में, तो वर्ड काउंट करना होता है। अब एक एक वर्ड इस तरीके से काउंट नहीं करना है, वन टू थ्री फोर फाइव, तब तो काउंट करते करते ही हमारा टाइम खत्म हो जाएगा। और हमने आपको पहले से बता रखा है एग्जाम में हम लोगों के पास टाइम कम होता है, प्रेशर ज़्यादा होता है। इसके लिए हमने आपको टेक्निक पहले से बता रखा है कि आपको जो पेपर मिलता है उस पेपर में एक लाइन के वर्ड को आप काउंट कर लें। बहुत ज़्यादा डाउट हो तो रैंडमली कहीं से, जैसे फर्स्ट लाइन काउंट कर लिए, फिर कहीं से एक दो लाइन काउंट कर लिए, या बहुत ज़्यादा डाउट हो, बहुत ही ज़्यादा डाउट हो, पता नहीं सर सही बता रहे हैं कि नहीं, तो एक दो और कहीं से, मतलब दो या तीन लाइन आप काउंट कर लीजिए, उसका एवरेज निकाल लीजिए। तो आपके आज के पेपर में जो पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग इसमें देखिए शब्दों की संख्या है 151, ठीक है, 151। अब इसको किससे डिवाइड करते हैं, 3 से डिवाइड करते हैं। 3 से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या मिलेगा, 50, अराउंड 50। तो 50 प्लस माइनस 5 में हम लोग आंसर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब इसके आंसर की तरफ चले। इसका आंसर देखिए हमारा क्या है। तो सबसे पहले इसका टाइटल चाहिए। अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में जिसकी बात की गई है कि our body is a wonderful wonder wondrous mechanism, मतलब इसमें देखिए कुल मिला के ऐसी बातें की गई है कि हमारा जो शरीर है उसकी अडेप्टेबिलिटी ऐसी होती है कि हम लोग इस पर जितना प्रेशर डालते हैं वो उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट करता चला जाता है, ठीक है। चाहे वो आपका मसल हो, जैसे यहाँ पे बताया गया है, आप यहाँ पे देखिए वेट ट्रेनिंग की बात की गई है। वेट ट्रेनिंग के माध्यम से यहाँ पे बताया गया है कि वेट ट्रेनिंग में क्या होता है भाई, तो आपके मसल पे स्ट्रेस दिया जाता है, मसल पे प्रेशर एक्सर्ट किया जाता है, और जितना ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट होता है लंबे समय के साथ धीरे धीरे आपका जो मसल है, आपका जो मसल है वहाँ पे ब्लड का जो सर्कुलेशन है उतना बढ़ता जाता है, मसल आपका स्ट्रांग होता चला जाता है। और इसी तरीके से मसल के साथ साथ आपका जो हार्ट है जिसकी जो पंपिंग रेट होती है वो भी इंक्रीज करती है, हार्ट भी स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अडेप्टेबिलिटी की बात की गई है, तो इसलिए इसका हमारा जो टाइटल बनेगा वो बनेगा अडेप्टेबिलिटी। क्या बनेगा? अडेप्टेबिलिटी बनेगा हमारा। देखिए इसमें अडेप्टेबिलिटी का कहीं ना कहीं यूज़ किया गया, अडेप्ट वर्ड एक कहीं ना कहीं आया होगा, ठीक है। तो ये देखिए अडेप्ट है, इसी अडेप्ट से बनेगा अडेप्टेबिलिटी, ठीक है। तो अडेप्टेबिलिटी होगा हमारा टाइटल, और टाइटल के बाद हमारा जो इसका प्रेसिस होगा, ये प्रेसिस ऐसा रहा। अब प्रेसिस जो होगा एज इट इज़, हम जो सेंटेंस लिखें एज इट इज़ नहीं हो सकता। आपके एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा, CGPSC बोर्ड के द्वारा आपका जो भी आंसर लिखा जाएगा, आपका, मेरा और हर अलग-अलग कैंडिडेट का आंसर लिखने का जो टर्म होगा वो अलग-अलग हो सकता है, शब्द अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। कंटेंट यही रहेगा, सेम रहेगा। और इसमें देखिए हमने 49 वर्ड यूज़ किए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आपके एसे वाले पेपर में ट्रांसलेशन का एक क्वेश्चन पूछा गया था। आइए उस ट्रांसलेशन के क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे देखिए, Swami Ramdas was very kind hearted and devoted to God. Swami Ramdas नाम के जो व्यक्ति थे वो बड़े दयालु थे, बड़े दयालु थे और ईश्वर को बहुत समर्पित थे, ठीक है, भगवान को बहुत समर्पित थे, भगवान के बड़े भक्त थे। नेक्स्ट आगे के लाइन को पढ़ते हैं हम लोग। He was so gentle by nature that he never felt angry. वो स्वभाव से इतने ज़्यादा विनम्र थे कि वो कभी भी गुस्सा नहीं होते थे। आगे के सेंटेंस को हम पढ़ते हैं, इसको हिंदी में एक्सप्लेन करते हैं ताकि आप जो लिखे होंगे उसको इससे टैली करवा सकें। But he was extremely poor, लेकिन वो बहुत ज़्यादा गरीब थे। His wife was ill tempered, मतलब उनकी जो पत्नी थी वो ज़्यादा गुस्सा होती थी। She used to quarrel with him over trifles. Trifle होता है छोटा छोटा तुच्छ महत्वहीन बातें, ठीक है, या वस्तु। She used to quarrel with him, तो उनकी जो पत्नी थी, स्वामी राम रामदास की जो पत्नी थी, वो उनसे छोटी छोटी बातों पे झगड़ा किया करती थी। One day there was no flour in the house, मतलब एक दिन उनके घर में आटा नहीं था। They had gone without food for two days. और वे लोग, वे मतलब कौन, स्वामी रामदेव, स्वामी रामदास और उनकी पत्नी, ये दोनों लोग दो दिन तक भूखे रहे थे। The wife said go to the field and bring some sugar cane. पत्नी ने पति से, स्वामी रामदास से कहा कि आप खेत में जाइए और वहां से कुछ शुगर केन लाइए, शुगर केन यानी गन्ना लेकर आइए। We shall satisfy our hunger with its juice, हम लोग अपने भूख को इसके जूस से मिटाएंगे, ठीक है। Ramdas collected a bundle of sugar cane. Ramdas खेत में गए, ठीक है, तो खेत में गए, ये यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, इसको आप ट्रांसलेशन में नहीं लिखेंगे। Ramdas collected a bundle of sugar cane, Ramdas ने गन्ना का एक बंडल इकट्ठा किया। And walked back towards his home, और वहां से वापस अपने घर की तरफ चले गए, चल दिए, ठीक है। On the way many people begged to have the sugar cane. रास्ते में बहुत सारे लोग मिले, कई लोग मिले जिन्होंने उनसे विनती की कि हमें शुगर केन दीजिए, यानी गन्ना दीजिए। And he gave them one each, और सभी व्यक्तियों को उन्होंने एक एक गन्ना दे दिया।
प्रत्येक को उन्होंने एक एक गन्ना दिया। एट लास्ट, अंत में, he was left just one sugar cane, अंत में उनके पास केवल एक शुगर केन बचा, केवल एक गन्ना बचा। His wife pounced on him, उनकी पत्नी जो थी उनके ऊपर छलांग मारी। And snatched it away from his hand, और झपट्टा मारते हुए उनके हाथ से, उनके हाथ में जो गन्ना था उसको छीन लिया। ठीक है, she struck it so hard on his back, और उन्होंने मतलब उनकी जो पत्नी थी उस पत्नी ने, अ, रामदास पर उस गन्ने से, शुगर केन जो था उससे इतने जोर से मारा, that it broke into two parts, कि जो शुगर केन था वो दो टुकड़ों में बट गया। रामदास सेड स्माइलिंगली, रामदास मुस्कुराते हुए बोले, व्हाट अ नाइस लेडी, कितनी अच्छी महिला हो तुम। You have snapped the sugar cane, sugar cane without any trouble in two equal parts, मतलब तुम कितनी अच्छी महिला हो कि तुमने शुगर केन को दो बराबर भाग में बिना किसी परेशानी के बांट दिया। ठीक है, तो इस तरीके से आपके आज के लैंग्वेज के सेक्शन में और एसे के सेक्शन में ये जो आपका ट्रांसलेशन का पार्ट था इसको हम लोगों ने डिस्कस किया। आशा करते हैं ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। और इसी के साथ ही साथ हम आपको ये भी बताते चले कि इसी तरीके से आपके मैथ और रीजनिंग और बाकी सब्जेक्ट के भी यहाँ पे हमारे यूट्यूब चैनल कंपटीशन कम्युनिटी पे आप सबों को एनालिसिस मिलेगा। यानी कि आप जो CGPSC mains का एग्ज़ाम देंगे उसमें मैथ और रीजनिंग के भी आपको वीडियो एनालिसिस हम लोग प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, चलिए तो वीडियो सेशन को यहाँ पे हम लोग कंक्लूड करते हैं, समाप्त करते हैं, फिनिश करते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।